नमस्ते साथियों, आज का हमारा टॉपिक है हिस्से में जमीन कम आई है। इस टॉपिक पर हम बात करेंगे आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी जमीन कम है या नहीं है, इस पर बात करेंगे। यानी कि आप किस प्रकार से घर बैठे पता कर सकते हो कि वास्तव में आपको जमीन कम मिली है या नहीं। फिर अगर कम मिली है तो क्या कार्रवाई करनी पड़ेगी, कौन सी कोर्ट में कार्रवाई होगी, कुल खर्चा कितना आएगा, कितना उसमें समय लगेगा, और अंत में अपन जानेंगे क्या सरकार द्वारा उसकी नपती किस प्रकार से कराई जाएगी, और अंत में कुछ विशेष बातें भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो अपने को ये पता करना है कि आपको जमीन कम मिली है ये किस प्रकार से आप पता करें। कई कई बार लोगों को क्या है कि गलतफहमी भी हो जाती है, तो एक बार कंफर्म हो जाना जरूरी है कि वास्तव में कम मिली है नहीं मिली। कम मिली है, एक तो रिकॉर्ड में कम मिली है, यानी कि आपके खाते में जमीन आपके पास कम है या मौके पर कम है। ठीक है, सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि मुझे जो जमीन मेरे कम पड़ रही है वो क्या मेरे खाते में कम है या मौके पे कम है, ये आप कैसे पता चलेगा। ठीक है ना, ज्यादातर जो जमीन वाले मामले हैं उसमें हिस्से होते हैं। जैसे कि एक व्यक्ति है ए, उसके तीन वारिस हैं बी सी डी और ई। ठीक है, अब सी को यूं लगता है कि मेरे जमीन कम है, ए की मृत्यु हो चुकी है, मान लो एक बटा चार इसको आनी चाहिए, एक बटा चार इसको आनी चाहिए, एक बटा चार इसको आनी चाहिए, एक बटा चार इसको आनी चाहिए। तो आपको देखना है कि आपके खाते में ए के विरासत का खाता वन फोर खुला हुआ है या नहीं। अगर वन फोर नहीं खुला हुआ, यानी कि जो आपके विरासत से जमीन आ रही है वो रिकॉर्ड में कम है, तो सबसे पहले तो इसको सही करवाएंगे। कई बार क्या होता है, जैसे सी के एक बटा चार है, सी ने फिर उसमें से कुछ जमीन एफ जी एच को बेच दी। मान लो आपने मान लो एक बटा बहत्तरवा हिस्सा खरीदा, तो एक बटा बहत्तर हिस्सा आपके रिकॉर्ड में दर्ज है कि नहीं है। या मान लो एच किसी व्यक्ति ने खरीदा सेवेंटी टू बटा एक सौ आठ बटा एक सौ आठवां हिस्सा, तो स्क्वायर फीट से निकालने के बाद आपको देखो कि मेरे रिकॉर्ड में कहीं कम तो नहीं होगी, यानी कि जो आपने रजिस्ट्री करी है वही रजिस्ट्री आपके नामांतरण के बाद आपके खाते में दर्ज हुई या नहीं। अगर आपकी जमीन रिकॉर्ड में कम दर्ज हुई है तो उसकी पूरी प्रक्रिया अलग है, उसको भी समझेंगे। अगर रिकॉर्ड में आपकी पूरी है मगर मौके पे कम कम है, जैसे मौके पे ये पूरा है एक बटा चार हिस्सा ही है सबका, इन तीनों का तो ज्यादा आ गया, एक दो तीनों का आपका आ गया कम। इस प्रकार से आपको जमीन कम मिली है अगर ये मौके पे, उसकी प्रक्रिया अलग है। इतना समझाने के पीछे मेरा एक कारण है कि रेवेन्यू जो मामले होते हैं, जमीन के जो मामले होते हैं, उसमें बारीकी से आपको समझना होता है। कभी कभी हम ऐसी अंधी दौड़ में चले जाते हैं कि दो चार पांच साल दस साल तो mukadma लड़ते रहते हैं, फिर पता चलता है कि यार मैं तो आया ही गलत, मेरे को तो मौके पे कम तो इसलिए मिली कि मैं रिकॉर्ड में ही कम थी। अब रिकॉर्ड में आपके मान लो इसमें हिस्सा कम होगा तो कम ही आएगा, फिर मापने पूरा mukadma ही बेकार हो जाएगा। तो रेवेन्यू मामले में आपको सबसे पहले तो समझ लेना चाहिए कि मेरा mukadma क्या मुझे करना है और कौन सी court में करना है। कई बार तो court ही लोग गलत चूज कर लेते हैं, तो फिर वो मामला सारा बिगड़ जाता है। आपके अगर कोई मामला रेवेन्यू का चल रहा है, लंबे समय चल रहा है, जमीन समय चल रहा है, तो आप मुझसे सलाह लेना चाहते हो तो इस नंबर पर आप मुझसे कॉल करके बात कर सकते हो। मेरा कॉल करने के लिए मुझे क्या करना है, आपको आपके पास कोई भी गौशाला उसमें पाँच सौ रुपए की रसीद कटवानी है, गौशाला नहीं है तो तीन सौ रुपए मेरे नाम पर गूगल पे करके स्क्रीनशॉट भेजना, जिससे मैं आपको कॉल कर सकूं। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि देखो रिकॉर्ड में कम है या खाते में कम है, समझे? इससे आपको पता चल जाएगा कि वास्तव में क्या है। ये पूरा गणित का मामला है। आप किसी भी व्यक्ति, अगर आपकी गणित अच्छी है तो आप उसे निकलवा लेंगे, साहब मैंने एक हजार स्क्वायर फीट जमीन खरीदी, किससे खरीदी? एक व्यक्ति जिसके पास एक पॉइंट पांच हेक्टेयर जमीन है, उससे आपने एक हजार स्क्वायर फीट जमीन खरीदी, तो आपके रिकॉर्ड में एक हजार स्क्वायर फीट नहीं लिए, खाते में उसमें बटाव में आएगी, तो वो किस प्रकार से आएगा उस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि रिकॉर्ड में आपको हेक्टेयर में जमीन है, अगर आपने स्क्वायर फीट में खरीदी है तो बटावा किस प्रकार से होता है। मगर सबसे पहले आप इस बात से संतुष्ट हो जाओ, आज ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ बटा बटावा किस प्रकार निकालते हैं। सबसे पहले तो आपको संतुष्ट होना है कि मेरे पास जितनी जमीन है वो मेरे रिकॉर्ड में है या नहीं। अगर आप चार भाई हो, पांच भाई हो, छह भाई हो और आपके दूसरे भाइयों के जितनी खाते हैं उतनी आपके रिकॉर्ड में है, इसका मतलब है आपको रिकॉर्ड में जमीन बराबर मिली है, मौके पे आपके कम है। अब जब रिकॉर्ड में बराबर है और मौके पे कम है तो उसके लिए क्या करना है, और रिकॉर्ड में कम है इस पर भी मैं वीडियो, वीडियो के अंत में बताऊंगा कि अगर ऐसी समस्या है तो क्या करना है। अब मौके पे आपकी जमीन कम है तो ज्यादातर जो लोगों के दिमाग में गलतफहमी बैठी होती है, साहब क्या गलतफहमी, अरे तेरे जमीन कम है मपवा ले तू, ठीक, मपा तो लेगा वो, समझिए मपाएगा कैसे, मपा जाएगा ना और तहसील में वह सौ तरह की बातें होगी। एक ही मृत्यु की एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार। अब मान लो सी चाहता है कि साहब मैं सरकार में जाऊं, एसडीओ court में जाऊं, tahsildar के पास जाऊं, पटवारी के पास जाऊं, मेरी एक बटा चार जमीन मुझे माफ की दी जाए, ठीक है ना। मान लो ए के पास चार बीघा जमीन थी तो एक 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 बीघा सब के पास आती है कि मृत्यु होने के बाद। सी चाहता है नहीं यार मेरे तो एक बीघा नहीं है, मेरे तो पौन बीघा है, मेरे तो मपली हो जाए। अब प्रैक्टिकली क्या होगा, वो तहसील में गया या पटवारी साहब के पास गया, वो मापने से मना कर देंगे।
वकील साहब ये क्या बात कर रहे हो, उनकी तो ड्यूटी है, उनको तो मापना पड़ेगा। सही, उनकी ड्यूटी है, आप गलत हो। कैसे? आप हिस्सा मपवा रहे हो, हिस्सा वो नहीं मापेंगे। ये जमीन है चार बीघा, इसमें यहाँ पर जो पत्थर है उसमें भी एक बटा चार हिस्सा है, इसमें भी एक बटा चार हिस्सा है, इसमें एक एक कण पर आपका एक बटा चार हिस्सा है, जब तक कि आपका बंटवारा नहीं होता। साहब बंटवारा तो हो गया, मेरा एक बटा चार, एक बटा चार आ रही है, इसका मतलब बंटवारा नहीं हुआ है। बंटवारा तब होगा जब आपका खाता पूरा अलग होगा। अलग कैसे होता है बताओ, खाता अलग कैसे होगा? या तो होगा सहमति से, आप चारों भाई सहमति से अलग करा लो, सहमति से, या होगा court से। अब court से कैसे बंटवारा कराना है उस पर मैंने वीडियो पूरा बना रखा है, आप उसको देख लें। तो court से जैसे बंटवारा होगा, जो आपकी नकल है, जैसे मान लो कि ये नकल है, इसका नंबर है एक हजार बीस, एक हजार बारह मान लो, और ये चार बीघा जमीन है। अब ये ए बी सी और डी प्रत्येक के क्या करते हैं, एक बटा चार, एक बटा चार लिखते हैं। अब सी का अलग होगा ना, तो ये लिखते हैं तीन बटा चार तो आ गई ए बी और डी के, और सी क्या आ जाएगी एक बटा चार पूरी अलग आ जाएगी, एक बटा चार आ रही, इसके नंबर भी अलग पड़ जाएंगे। फिर मान लो एक हजार बारह आए तो इसमें नंबर आ जाएगा एक हजार बारह बटा एक, ये हो गया। और इसकी पूरी जमीन है, उसका जो जितनी भी जमीन आ रही है उसके दो बीघा, एक बीघा, एक बीघा, ये अलग हो गई। तो जैसे ही आपका खाता अलग होगा, यानी कि मेरा कहने का मतलब है कि जैसे ही आप बंटवारे का mukadma करोगे, बंटवारे का mukadma पर आप विस्तृत से मैंने समझा रहेगा किस प्रकार से होगा, किसको पार्टी बनानी, कितना पैसा लगेगा, सारा आपका बंटवारा होने के बाद ही आपकी jameen ki napti होगी। अब कैसे होगी? आपको अगर बंटवारा हो, आपका हो गया है तो आपको एसडीओ code में एक पत्थर गड़ी, ठीक है, या सीमा जानकारी कहाँ या सीमा ज्ञान, इसका एक आवेदन करना होता है और वो आवेदन तहसीलदार साहब को भेजा जाता है। कई कई राज्यों में डायरेक्ट तहसीलदार साहब के पास ही आवेदन हो जाता है, अलग अलग राजस्थान में एसडीओ code में करना पड़ता है। तो वहां से फिर वो तहसीलदार साहब के पास जाएगा, तहसीलदार साहब पटवारी साहब को भेजेंगे और आपकी जमीन माप देंगे और जो भी उनका शुल्क है वो ले लेंगे। राजस्थान में एक हजार रुपये court खर्चा लेती है और कई स्थानों पर जो तहसीलदार और पटवारी आते हैं उनकी एक दिन की तनख्वाह भी अधिकारी कर देते हैं, पर जनरली नियम एक हजार रुपए की कोर्ट फीस पर ही है। एक हजार रुपये आप जमा कराओ, वो माप देंगे। यानी ये तो आपको समझ में आ गई कि अगर मौके पे आपकी जमीन कम है तो पहले आपको बंटवारा करवाना है, बंटवारा होने के बाद ही आपकी jameen ki napti होगी। बंटवारा दो तरह से होगा, तो सहमति से, सहमति से मतलब ये चारों भाई तैयार है कि सहमति से बंटवारा तो उसी दिन बंटवारा हो जाएगा। तो उसमें तहसील में जाके आपको एक स्टाम्प लिखना होता है पचास रुपए का कि हम इसी जमीन की ले रहे हैं, और जमीन का नक्शा बनाना होता है, शायद उसमें पटवारी की सहायता लेनी जरूरी है, या जो तहसील के बाहर जो कर्मचारी बैठते हैं, जो टाइप वाले बैठते हैं, वो कर देते हैं। वो बंटवारा कराने के बाद आपके सबके हिस्से अलग हो जाएंगे और बंटवारा करने के बाद आप आपकी जमीन को नपा सकते हो। यानी कि सबसे पहले आपकी अगर सामलाती जमीन है और आपको कम मिली है तो बंटवारा होने पर ही आपकी नपती होगी। ये आपके आगे दिमाग में। अब दूसरी बात यह है कि साहब बंटवारा क्या कराया, मौके पर ही मेरे तो खाते में ही कम है, है ना। अब खाते में कम है उसके दो कारण देखो। हर बार वकील साहब आप दो दो कारण बताते अरे यार दो क्या बताऊं, अब जैसा है वैसे बताना पड़ेगा ना। एक तो आपकी पुश्तैनी जमीन है और आपके हिस्सा रिकॉर्ड में कम आया, समझो ना, हिस्सा कमाया रिकॉर्ड में, और दूसरी जमीन जो आपने खरीदी उसमें आपका हिस्सा कम हुआ। देखो दोनों के मामले अलग अलग, इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि रेवेन्यू मामला, रेवेन्यू मामले में कई सारे वीडियो बना रखे मैंने। रेवेन्यू मामला एकदम सही निशाना पर ही तीर लगाना जैसी बात। जैसे ही आपने कुछ गड़बड़ की फिर लंबा लंबा mukadma चलता है, फिर वकील साहब भी उलझ जाते हैं, आप भी उलझ जाते हो और मामला फैसला होता ही नहीं है, फिर उसकी अपील करते हो, फिर आगे अपील करते हो, अंत तक, फिर अंत में पता चलता है कि यार मैं तो mukadma ही गलत किया, फिर कोर्ट कहती है आपको इस रास्ते नहीं उस रास्ते आना चाहिए था। पहले रास्ता आप सही पकड़ो। पुश्तैनी जमीन में मान लो कि ये एक बटा चार हिस्सा आना चाहिए था और एक बटा चार हिस्सा नहीं आया और गलती से एक बटा आठ हिस्सा आ गया, तो आपको एसडीओ court में आवेदन करना होगा। किसके लिए? कि मेरा हिस्सा मेरे पिताजी के शांत होने के बाद बराबर बराबर किया जाए। ठीक है, इस पर भी मैंने वो वीडियो बना रखा है, पुश्तैनी जमीन में अपना हिस्सा किस प्रकार से प्राप्त करें, उसको आप देख लें। ये जो mukadma है इस मुकदमे में आपके लगभग दस हजार रुपए का खर्चा आएगा, एक से दो साल ये mukadma चलेगा और फैसला हो जाएगा। जैसे ही एक बटा आठ का वापस एक बटा चार हो गया, फिर आप बंटवारा कराए, बंटवारा करने के बाद नपती कराए, तभी आपका मामला सही होगा। अगर इस प्रकार की समस्या है तो पहले इस समस्या को हल करने के बाद फिर यहाँ आना है, यहाँ होने के बाद यहाँ नपती करना, नपती होने का आदेश होगा उसमें मौके पे आपको नाप देंगे। और अगर आपने जमीन खरीदी है और उसमें आपकी जमीन कम पड़ रही है तो आपको क्या करना है, तो भी आपको एसडीओ court में जाना है। उसमें आपको क्या लगानी है, आपकी जो registry है उस registry को आपको पेश करना है। कि साहब मैंने इतनी जमीन खरीदी और किंतु मैंने जैसे एक बटा चार हिस्सा खरीदा था, किंतु मेरे रिकॉर्ड में एक बटा आठ सोलह हिस्सा दर्ज हो गया, यानी कम हो गया, तो मेरी जमीन को पूरा किया जाए। तो registry के आधार पर वापस इसमें नामांतरण जो खुला है उस नामांतरण की अपील भी हो सकती है, नामांतरण जो खुला है उसमें आपके हक हिस्से की mukadma घोषणा का दावा भी हो सकता है। इस पर भी वीडियो मैंने बना रखा है। तो ये एसडीओ court वापस क्या करेगा कि आपकी जमीन में जितनी आपने खरीदी है उतनी जमीन ही आपकी पूरी कर देगी। अगर आपके registry में ही जमीन आपके कम है तो फिर मामला अलग है, वो सिविल मामला जाता है कि साहब मैंने इतना पैसा दिया मेरे को एग्रीमेंट registry कम पैसे कम की होगी या एग्रीमेंट कैसे हो गया, ये एसडीओ court का मामला नहीं है। तो एसडीओ court में अगर आपके registry पूरी और जमीन कम आई है तो इस आधार पर आप जमीन को पूरा कर सकते हैं। फिर मैंने जो बताया इसमें एसडीओ कोर्ट का देखो, इसमें क्या खर्चे वाली बात पर अपन बात विस्तृत से कर लेते हैं। एसडीओ कोर्ट क्या है, एक तरह से किसानों के लिए खोली गई कोर्ट है, इसमें कोर्ट फीस कुछ नहीं होती है, सिर्फ समझ लो कि एक रुपए से लगाकर दस रुपए तक ही कोर्ट खर्चा मांगती है। यानी जो टिकट लिखते हैं वो एक रुपया, दो रुपया, दस रुपए तक ही खर्चा आता है। फिर कोर्ट में कुछ टाइप का खर्चा आता है, फिर संबंध की तामील का खर्चा आता है, ठीक है, फिर वकील मेहनताना आता है। ये जो खर्चा है ये कुछ नहीं, ये तीन हजार, दो हजार से पांच हजार तक मान लो आप, ठीक है। फिर वकील साहब की अलग अलग फीस है, कोई वकील साहब इसको मान लो दस हजार में कर देंगे, तो कोई इसकी इक्यावन हजार लेते, कोई इक्कीस लेते, तो आपको अपने हिसाब से रेवेन्यू वकील जो सेठ है आपके अच्छे लगे उनको करके फिर ये इस प्रकार खर्चा आएगा। समय में बताया ज्यादा से ज्यादा दो या कई तीन साल और लग जाएंगे। आपको कितनी बार जाना पड़ेगा, आपको बार बार नहीं जाना है, आपको एक दिन तो जब दावा पेश होता है उस दिन वकील साहब के वहां जाना है, फिर एक दिन आपकी गवाही होगी उस दिन जाना है, फिर निर्णय के दिन जाना है, या नहीं जाओ, यानी एक दो दिन, एक दो बार ही जाना पड़ता है। बार बार आप नौकरी कर रहे हो बाहर और आपको लगता है कि मैं mukadma कर दूंगा मुझे बार बार जाना पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल ही नहीं। एक बात मैं और बता देता हूँ, देखो जिसका अपन कोई ध्यान नहीं करते हैं ज्यादातर, आपके नाम पर कोई जमीन है, ठीक है ना, या आपने कोई जमीन खरीदी है, आपको हर पांच साल दस साल में रिकॉर्ड परिवर्तन होते रहते हैं। आपने जो जमीन खरीदी हो आपने क्या रिकॉर्ड आपके पास रख लिया, फिर आपने कभी उसको देखा ही नहीं, कभी कई बार रिकॉर्ड में गलतियां हो जाती है, त्रुटि हो जाती है, ठीक है, और आपकी जमीन कम हो जाती है। ऐसा भी होता है क्या वकील साहब? हाँ, आपने पांच बीघा खरीदी और कई बार गलती हो के वापस आप तीन बीघे पे आ जाते, भले आपके पास कागज पड़ा है, रिकॉर्ड में कमी हो गई, फिर जिन लोगों के नाम ज्यादा चढ़ गई वो आगे से आगे बेचते रहते हैं, फिर आप दस साल बाद वहां गए तो पता चला कि यार मेरी तो जमीन भी कम हो गई, खाते में कम हो गई। आपको रिकॉर्ड लगभग हर साल चेक करते रहना चाहिए। तो ऑनलाइन हो गया कि मेरे पास कितनी जमीन है और खाते में कितनी है, और उसकी खाते की नकल हर साल निकालनी चाहिए, और साथ में नक्शा भी निकाल लेना चाहिए कि ऐसा नहीं हो कई बार आपके जैसे आपके एक बटा चार हिस्सा बोल रहा है और आप जम, ये जमीन है, आप यहाँ रोड पे आपकी जमीन ले रखी है एक बटा चार हिस्सा में, और बाकी लोग क्या करते हैं वो रोड पे आने वाला दो पीछे वाले हैं, ये क्या करते हैं आपकी अनुपस्थिति में कोर्ट से तामील भी करा लेते हैं, मतलब अदम तामील में, और कुछ सेटिंग भी बिठा देते हैं और आपका हिस्सा यहाँ आ जाता है और ये यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ बंटवारे में साहब ये आगे ले लेते हैं और ये बोलते हैं हमारा तो यही बैठे हुए हैं, फिर विवाद बढ़ता जाता है। तो आपने अगर कोई जमीन ले रखी है तो सबसे पहले आपको उसका बंटवारा करवा देना चाहिए, फिर उसकी नपती करवा देनी चाहिए और हो सके तो वहां बाउंड्री करवा देनी चाहिए। और हर इसके बाद भी आपको हर साल कम से कम एक बार खाते हैं तो पटवारी साहब के पास जाके या ऑनलाइन चेक करता रहना रहना चाहिए, जिससे क्या होगा आपकी जमीन संबंधी किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं हो। आपके भी जमीन संबंधी किसी प्रकार का कोई विवाद है, कोई mukadma चल रहा है, लंबे समय से चल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, तो आप मुझे कॉल करके बात कर सकते हो, या चाहे तो आप मुझसे आकर भी मिल सकते हो। नॉमिनी फीस है मेरी, जो आप नंबर पर पता कर सकते हो। इससे जो भी सहायता होगी, जो भी हेल्प होगी, जो उचित सलाह होगी वो मैं आपको दूंगा। मुझसे मिलने की जो फीस है बता देता हूं मैं, ग्यारह सौ रुपये। आप मिलकर आपके डॉक्यूमेंट लाए, मिलकर देखेंगे, बात करेंगे, जो भी सलाह होगी देंगे। अगर मैं mukadma लड़ता हूँ या mukadma में संबंध में कोई सलाह देता हूँ अलग से, बार बार रेगुलर mukadma आपको देखने के लिए, तो उसकी कोई अलग फी तय होगी। और एक बार मिलकर आपको जो भी सलाह देनी है उसकी फीस मेरी ये है। तो मैं उदयपुर से एडवोकेट Mukesh Kumar Gopawat। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। Thank you.